पीएम किसान सम्मान निधि योजना का जो सोलहवां किस्त है, यानी कि अगला जो दो हज़ार रुपये का आप लोग का किस्त मिलेगा, वो जो है आज यहाँ पे जारी होने वाला है। 28 फरवरी को जो है प्रधानमंत्री के द्वारा आप लोग का जो पैसा है वहाँ पर जारी किया जाएगा। अब ऐसे में जो है बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनके मन में कि ये सवाल चल रहा होगा कि जो पैसा है वो कब आप लोग यहाँ पे जारी होने वाला है, यानी कि कितना बजे जो है पैसा यहाँ पे जारी होने वाला है। हर बार जब भी आप लोग का पैसा जारी होता है तो आप लोग का एक डेट दिया जाता है कि इतना बजे जो पैसा है वहां पे जारी किया जाएगा। तो इस बार जो समय है वो कितना बजे आप लोग का रहने वाला है वो मैं आप लोग को बताने वाला हूं। साथ में बहुत सारे किसान हैं जिनको कि इस बार यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है, तो ऐसे में जो है किस तरीके से आपको चेक करना है कि आपको अगला किस्त मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। साथ में इस बार जो है बहुत सारे ऐसे किसान हैं जिनको यहाँ पे पैसा नहीं दिया जाएगा, बहुत सारे किसानों का नाम यहाँ पे हटाया गया है। तो ऐसे में सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपको अगला किस्त मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो वो चेक करने के लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले जो है आपको पीएम किसान का जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पे आना होगा और यहीं से जो है आप लोग अपना स्टेटस यहाँ पे चेक कर पाइएगा कि आपको किस्त मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। साथ में सरकार की तरफ से एक ऑफिशियल नोटिस भी जारी किया गया है जिसमें कि आप लोग का जो है पीएम किसान के बारे में पूरा जानकारी दिया गया है कि कितने लोगों को यहाँ पे लाभ मिलने वाला है, कितना लाभ यहाँ पे मिलने वाला है, हर एक चीज जो है आप लोग यहाँ पे बताया गया है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूँ कि जो आप लोग का पैसा है वो किनको किनको यहाँ पे मिलने वाला है, आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपको पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो उसके लिए सिंपल सा आपको करना क्या है, पीएम किसान की वेबसाइट पे आना है, थोड़ा सा नीचे आइएगा, यहाँ पे जो है नो your status का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। यहाँ पे अगर आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर पता है तो डायरेक्टली रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर जो है आप लोग यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, नहीं तो नो your registration number का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। अपना मोबाइल नंबर या फिर आधार नंबर से यहाँ पे आप लोग को मोबाइल नंबर डालना है या फिर आधार नंबर डालना है। और ये जो कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा डालकर गेट मोबाइल ओटीपी पे आप क्लिक कीजिएगा, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर जो है आपको अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको यहाँ पे निकाल लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर निकलने के बाद आपको वापस जो है बैक आना है और यहाँ पे जो है फिर से आप लोग को जो नो your status का जो ऑप्शन है यहाँ पे जो है क्लिक करना है और यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन नंबर आप लोग को मिला है वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना है, ये कैप्चा यहाँ पे डालना है, गेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर आपको यहाँ पे जो स्टेटस है उसको यहाँ पे चेक करना है। तो मैं यहाँ पे जो है स्टेटस चेक करता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसे आप लोग यहाँ पे अपना स्टेटस चेक करते हैं, आप लोग को नीचे जो है एलिजिबिलिटी स्टेटस का ऑप्शन मिलेगा। तो सबसे पहले तो आपको ये चेक करना है कि आप लोग का लैंड सीडिंग यहाँ पे यस है या फिर नो है। अगर यस रहता है तो इसका मतलब है कि आपका सही है, अगर नो रहता है तो आप लोग का प्रॉब्लम है, आपको पैसा नहीं मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे ई के वाई सी स्टेटस आपको देखना है, ये आप लोग का ई के वाई सी स्टेटस यस है या फिर नो है। अगर यस रहता है तो सब कुछ सही है, कुछ भी आपको नहीं करना है, आपको हंड्रेड परसेंट यहाँ पे पैसा दिया जाएगा। और लास्ट जो आपको चेक करना है कि Aadhaar bank account seeding status जो है ये आप लोग का यस है, यहाँ पे देखिए मेरा यस है और ग्रीन टिक यहाँ पे लगा हुआ है। अगर आप लोग का यस नहीं रहता है तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले जो है आपको ये तीन चीज यहाँ पे चेक करना है कि इन तीनों में आप लोग का टिक लगा हुआ है या फिर नहीं लगा हुआ है। अगर यस आप लोग का तीनों में है तो हंड्रेड परसेंट आप लोग को जो पैसा है वहां पे दिया जाएगा, कोई भी परेशानी यहाँ पे नहीं होने वाला है। तो इस तरीके से जो है सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपको पैसा मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं कि आप लोगों ने ये तो चेक कर लिया है, अब पैसा कितना बजे जारी होगा। मैं जो सरकार की तरफ से नोटिस जारी किया गया है इसी में आप थोड़ा सा नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का टाइम दिया हुआ है कि कितना बजे जो पैसा है वहां पे जारी होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है कि अट्ठाईस फरवरी दो को जो है शाम में यानी कि सैया साढ़े चार बजे यानी कि शाम को जो है साढ़े चार बजे जो आप लोग का पैसा है वहां पे जारी होने वाला है। हालांकि जो प्रधानमंत्री का कार्यक्रम है वो चार बजे से ही यहाँ पे शुरू होने वाला है, लेकिन जो आप लोग का पैसा है वो साढ़े चार बजे यहाँ पे जो है भेजा जाएगा। तो ये जो है महाराष्ट्र से आप लोग का पे पैसा जारी किया जाएगा। साढ़े चार बजे शाम को जो आप लोग का पैसा है वहां पे जारी होने वाला है। तो आप लोग का पैसा जो है शाम को पांच बजे या फिर छह बजे तक मिलेगा या फिर रात तक आप लोग का पैसा आएगा। अगर आज नहीं आ पाता है तो कल सुबह तक आप लोग का जो पैसा है वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो ये जो है आप लोग का टाइमिंग रहने वाला है पैसा आने का। तो इस तरीके से अपडेट यहाँ पे जारी की गई है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।